अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं radioactive decay के बारे में। सबसे पहले हम वीडियो के कंटेंट्स देख लेते हैं। इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग पहले पढ़ेंगे कि radioactive decay होता क्या है, उसके बाद Alpha Particle Decay क्या होता है, Beta Particle Decay क्या होता है, और इसके अंदर हम लोग beta minus decay, beta plus decay और Electron capture पढ़ेंगे। और थर्ड पे हम लोग देखेंगे कि gamma decay क्या होता है, और लास्ट पे हम लोग Applications of radioactive decay पढ़ेंगे। और स्टूडेंट्स जिनको मेरे नोट्स पीडीएफ फॉर्म में चाहिए हो उनके लिए मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक को आप क्लिक करेंगे तो मेरी वेबसाइट से आप लोग इजीली ये वाली पीडीएफ डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए students, without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि radioactive decay होता क्या है। इसकी बहुत इजी से डिफाइन है। Radioactive or nuclear decay is a process in which parent nuclide disintegrate into daughter nuclide with emission of radiations or particle. कि ये ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक पेरेंट न्यूक्लियाई टूटता है, डिसइंटीग्रेट होता है, डिवाइड होता है डॉटर न्यूक्लियाई के अंदर, और इस प्रोसेस के अंदर किसी भी पार्टिकल या रेडिएशंस की इमिशन होती है। स्टूडेंट्स, इसका मज़ीद इंट्रोडक्शन हम लोग पढ़ते हैं। अनस्टेबल न्यूक्लियाई जब डिके करता है, टूटता है डॉटर न्यूक्लियाई के अंदर, तो वो Alpha, Beta और Gamma रेडिएशंस को एमिट करता है। The emission of these radiations और by unstable nuclei is called radioactivity. तो स्टूडेंट्स, इन रेडिएशंस की इमिशन जो है अनस्टेबल न्यूक्लियाई से, इसको हम लोग Radioactivity का प्रोसेस कहते हैं। और जो डिके प्रोसेस है, जो टूटने का प्रोसेस है, उसको हम लोग radioactive decay कहते हैं या फिर न्यूक्लियर डिके कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपने पढ़ लिया है कि हमारे पास डिके तीन तरह का होता है, Alpha, Beta या Gamma रेडिएशंस। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं Alpha पार्टिकल्स का डिके क्या होता है। Alpha पार्टिकल जो होते हैं ये दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन से मिलके बने हुए होते हैं। इसका चार्ज नंबर टू है और मास नंबर फोर है। जब एक अनस्टेबल न्यूक्लियाई टूटा और उसने अपने डॉटर न्यूक्लियाई में चेंज होने के साथ साथ एक Alpha पार्टिकल को एमिट किया, तो ज़ाहिर सी बात है कि उस अनस्टेबल न्यूक्लियाई का चार्ज नंबर दो यूनिट से कम हुआ और मास नंबर चार यूनिट से कम हुआ, क्योंकि उसने एक Alpha पार्टिकल को इमिट किया है। इसकी यहाँ पे हम लोग सीधी सी एग्जांपल देखते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारे पास एक पेरेंट न्यूक्लियाई था और ये डिसइंटीग्रेट हुआ डाटा न्यूक्लियाई में और इसने Alpha पार्टिकल को इमिट किया। अब Alpha पार्टिकल का आपको पता है कि इसका जो चार्ज नंबर होता है वो टू होता है और मास नंबर फोर होता है। तो पेरेंट न्यूक्लियाई जब डॉटर में कन्वर्ट होगा तो इसकी जो टोटल मास नंबर होगा ये फोर से डिक्रीज़ हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, और जो यहाँ पे चार्ज नंबर है ये टू से डिक्रीज़ हो जाएगा क्योंकि हम इसमें से Alpha पार्टिकल रिलीज़ हुआ है। तो उम्मीद है आपको इसकी समझ आ गई होगी। हम लोग इसकी एक और एग्जांपल देखते हैं।
स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए रेडियम को देखिए, अगर आप इसका मास नंबर 222 है और इसका चार्ज नंबर 88 है। रेडियम जब कन्वर्ट हुआ रेडॉन के अंदर और इसने एक Alpha पार्टिकल को इमिट किया तो हम लोग 222 से 4 को माइनस कर देंगे, यहाँ पे 218 आ गया। इस तरह 88 से हम लोग 2 को माइनस कर देंगे तो हमारे पास 86 आ गया। तो जो रेडियम 222 था ये डिके हो गया रेडॉन 218 के अंदर with the emission of an alpha particle. इसको हम लोग इस तरह से भी देख सकते हैं इस एग्जाम्पल को कि रेडियम हमारे पास जो है ये रेडॉन में कन्वर्ट हुआ डॉटर न्यूक्लियाई के अंदर और उसके साथ इसने हीलियम का एक जो पार्टिकल था उसको इमिट किया, तो यहाँ पे हमारे पास Alpha पार्टिकल का डिके हुआ है। स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर किया करें और प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी Subscribe कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। अब हम लोग आते हैं Beta Particle Decay की तरफ। स्टूडेंट्स, जब हम beta decay की बात करते हैं तो इसमें तीन तरह के प्रोसेसेस आ जाते हैं। सबसे पहले एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसको हम लोग Beta minus Decay कहते हैं, उसके बाद एमिशन ऑफ पॉजिट्रॉन, जिसको हम लोग Beta plus Decay कहते हैं, और लास्ट पे आता है Electron capture. ये तीन तरह के प्रोसेसेस beta decay के अंदर हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको नहीं पता कि पॉजिट्रॉन्स क्या होते हैं या फिर न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो, बाकी मज़ीद एंटी पार्टिकल्स के बारे में मैंने एक Nuclear Chemistry की वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप उसको जाके देखें तो आपकी Nuclear Chemistry की बेसिक्स क्लियर हो जाएंगी। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं Beta minus Decay के बारे में। इसमें क्या होता है, when a nucleus has excess of neutrons than required for stable nucleus. जब हमारे न्यूक्लियस के अंदर number of neutrons number of protons से ज़्यादा होंगे तो जाहिर बात है वो अनस्टेबल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि एक स्टेबल न्यूक्लियस के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इक्वल होते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे पास क्या कंडीशन आई है कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ज़्यादा हो गए हैं और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कम हो गए हैं, इसलिए हमारा जो न्यूक्लियस है वो अनस्टेबल हो गया है। तो ये वाला न्यूक्लियाई स्टेबिलिटी को अचीव करने के लिए अपने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को नंबर ऑफ प्रोटॉन्स में कन्वर्ट कर देगा। किस तरह से करेगा इसके हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देखिए कार्बन 14 का हमारे पास एक मॉलिक्यूल है जिसमें 6 प्रोटॉन और 8 न्यूट्रॉन्स हैं, तो ये अनस्टेबल है क्योंकि इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इक्वल नहीं है। अब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को इक्वल करने के लिए हमारे पास क्या होता है, Beta minus Decay के अंदर जो न्यूट्रॉन होता है ये खुद को कन्वर्ट कर देता है एक इलेक्ट्रॉन के अंदर और एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल के अंदर। यहाँ पे आप देखिए हमारे पास 7 प्रोटॉन्स हैं और 7 न्यूट्रॉन्स हैं, तो जो न्यूट्रॉन्स थे इन्होंने अपने आप को कन्वर्ट कर दिया इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल्स के अंदर ताकि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इक्वल हो जाए। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं Beta plus Decay के बारे में।
स्टूडेंट्स, ये जो है Beta माइनस डीके के बिल्कुल उल्ट है। इसमें क्या होता है, nucleus has more protons than neutrons. इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ज़्यादा होते हैं न्यूक्लियस के अंदर और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कम होते हैं, इसलिए वो अनस्टेबल होता है। और वो स्टेबिलिटी गेन करने के लिए क्या करता है, अपने प्रोटॉन्स को न्यूट्रॉन्स के अंदर कन्वर्ट कर देता है। इसको भी हम लोग सेम एग्जांपल से समझते हैं। यहाँ पे नीचे देखिए हमारे पास कार्बन टेन है, इसमें छः प्रोटॉन है और चार न्यूट्रॉन्स हैं। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो हैं वो ज़्यादा है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन से। तो Beta प्लस डीके के अंदर क्या होगा, ये वाले जो प्रोटॉन्स हैं ये खुद को डिके कर लेंगे न्यूट्रॉन के अंदर और साथ ही साथ खुद को डिके करेंगे न्यूट्रिनो और पॉजिट्रॉन पार्टिकल के अंदर। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा होगा ये दोनों बहुत ही इजी से प्रोसेसेस हैं। आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन ज़्यादा थे तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन ने खुद को प्रोटॉन में कन्वर्ट कर लिया और प्रोटॉन में कन्वर्ट करने के साथ साथ इन न्यूट्रॉन ने खुद को इन दो पार्टिकल्स में भी कन्वर्ट कर दिया, एंटी न्यूट्रिनो और इलेक्ट्रॉन के अंदर। इसी तरह जब हमारे पास Beta प्लस डीके आता है तो हमारे पास नंबर ऑफ प्रोटॉन ज़्यादा होंगे, तो ये वाला जो प्रोटॉन होगा ये खुद को बैलेंस करने के लिए, स्टेबल करने के लिए खुद को न्यूट्रॉन में कन्वर्ट कर लेगा और उसके साथ साथ ही ये खुद को न्यूट्रिनो और पॉजिट्रॉन पार्टिकल के अंदर कन्वर्ट करेगा। और स्टूडेंट्स, अगर आपको नहीं पता कि न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो, पॉजिट्रॉन ये क्या होते हैं तो मैं आपको पहले बता चुकी, इन पे मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ इस प्लेलिस्ट की फर्स्ट वीडियो में, और उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, Introduction to Nuclear Sciences वाली वीडियो। तो स्टूडेंट्स, अब पढ़ते हैं हम लोग Electron capture क्या होता है। ये नेम से शो हो रहा है कि इसमें इलेक्ट्रॉन का कैप्चर होता है। इसको पढ़ते हैं, it is the process in which an atom's inner orbital electron is absorbed within the nucleus. इसमें एक एटम के इनर ऑर्बिट ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर अब्जॉर्ब होता है और अब्जॉर्ब होने के बाद इसके अंदर Beta प्लस डीके होता है, मतलब एक प्रोटॉन जो है वो कन्वर्ट हो जाता है न्यूट्रॉन के अंदर और साथ ही साथ एक न्यूट्रिनो पार्टिकल की इमिशन भी होती है। स्टूडेंट्स, क्या होता है, हमारा जो अनस्टेबल न्यूक्लियाई है वो उस एटम की के या एल शेल के अंदर से कोई भी जो इलेक्ट्रॉन है उसको अब्जॉर्ब कर लेता है अपने अंदर और उसके बाद उस इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब करने के बाद वो प्रोटॉन को कन्वर्ट कर देता है न्यूट्रॉन और न्यूट्रिनो पार्टिकल साथ ही इमिट होता है। एग्जाम्पल से इसको हम लोग समझते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक अनस्टेबल न्यूक्लियाई है जिसमें सिक्स प्रोटॉन्स हैं और फाइव न्यूट्रॉन्स हैं। इसने इस इलेक्ट्रॉन को कैप्चर किया। स्टूडेंट्स, कैप्चर ज़्यादातर जो होते हैं वो के कैप्चर या एल कैप्चर होता है। के कैप्चर वो होता है जो के शेल में से इलेक्ट्रॉन का कैप्चर होता है और एल कैप्चर वो होता है जो न्यूक्लियस एल शेल के अंदर से इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब करे।
अब इसने इलेक्ट्रॉन का कैप्चर करने के बाद अपने एक प्रोटॉन को इसने कन्वर्ट कर दिया न्यूट्रॉन के अंदर। आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इंक्रीज किए गए हैं और उसके बाद एक न्यूट्रिनो पार्टिकल्स की भी एमिशन हुई है इस प्रोसेस के अंदर से। इसको हम लोग Electron capture प्रोसेस कहते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको मज़ीद एग्जांपल चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको इनकी मज़ीद बहुत सारे एग्जांपल्स प्रोवाइड कर सकती हूँ अगली वीडियो के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आता है gamma emission. Gamma particles are photons having very high energies. ये फोटॉन्स हैं जिनकी बहुत ज़्यादा एनर्जीज होती हैं और ये रेज होते हैं, ये पार्टिकल्स नहीं होते। The decay of nucleus be the emission of photons by excited electrons. अब स्टूडेंट्स, एक न्यूक्लियस जो था अनस्टेबल था, वो डिके हुआ। अब डिके होते हुए वो फोटॉन्स को एमिट भी कर सकता है बाय एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन्स, और वो जो फोटॉन्स एमिट करेगा उनको हम लोग Gamma Emission कहेंगे और गामा रेडिएशन जो उसने एमिट की है। अब देखते हैं कि गामा रेडिएशन हमारे पास किस तरह से न्यूक्लियस से आती हैं। The gamma rays come from excited nucleus. वो न्यूक्लियस जो एक्साइटेड स्टेट में होता है और वो दोबारा अपनी ग्राउंड स्टेट में वापस आता है, तो वापस आते हुए वो फोटॉन्स को एमिट करता है और जो फोटॉन्स उसने एमिट किए होते हैं वो गामा रेज होती हैं। The nucleus could be in an excited state either from a collision of another particle or because of its nucleus left over from a previous radioactive decay. Students, उन्होंने बताया है कि न्यूक्लियस एक्साइटेड स्टेट में कैसे आता है, या तो वो किसी पार्टिकल से कोलिजन की वजह से एक्साइटेड स्टेट में आ जाता है, या फिर किसी और radioactive Decay के प्रोसेस के बाद जो पीछे बच जाता है न्यूक्लियस वो एक्साइटेड स्टेट में हो सकता है। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए कि एक्साइटेड न्यूक्लियस है और जब वो वापस अपनी नॉर्मल स्टेट में आता है तो वो गामा फोटॉन्स को एमिट करता है। एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं कि पेरेंट न्यूक्लियाई जो है जब ये डॉटर न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होगा अनस्टेबल से स्टेबल फॉर्म में या फिर हाई एनर्जी स्टेट से लो एनर्जी स्टेट में, तो वो जो रेडिएशंस एमिट करेगा उनको हम लोग गामा रेडिएशंस कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब चलते हैं हम लोग अपने लास्ट टॉपिक की तरफ, applications of radioactive decay. Radioactive decay की हमारे पास बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं स्टूडेंट्स, खासतौर पे रिसर्च के अंदर, और इसके अलावा मेडिकल एप्लीकेशंस इसकी बहुत ज़्यादा हैं और बाकी हम लोग कुछ यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आता है रेडियोमेट्रिक डेटिंग। स्टूडेंट्स, जो हमारे पास रेडियो एक्टिव आइसोटॉप जैसे कि कार्बन 14 है, यूरेनियम 238 है या पोटेशियम 40 है, इनके जो डिके के रेट्स होते हैं ये हमें नाउन होते हैं। अब हम इनके डिके के रेट को जब नाउन करते हैं और फिर हम लोग उसको अपने सैंपल के साथ कंपेयर करके अपने जो हमारे पास कोई भी सैंपल है, रेडियो एक्टिव आइसोटॉप का सैंपल है, हम उसकी एज को डिटरमाइन कर सकते हैं। जैसा कि रॉक्स, फॉसिल और आर्टिफैक्ट्स, मतलब स्पीचमैन को कहते हैं हम लोग, सैंपल्स वगैरह को कहते हैं, उनकी हम लोग एज को डिटरमाइन कर सकते हैं यूजिंग radioactive Decay.
नेक्स्ट आता है nuclear power generation. Students, radioactive जो एलिमेंट्स हैं ये ह्यूज अमाउंट में हमारे पास एनर्जी इमिट करते हैं। इस एनर्जी को हम लोग पावर के तौर पे यूज़ करते हैं और ये न्यूक्लियर पावर जनरेशन में बहुत ज़्यादा हमारे यूज़ होती हैं। Radioactive decay is used in nuclear power plants to generate electricity. इनके ज़रिए से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट कर लेते हैं। यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है, the controlled fission of uranium और plutonium release large amount of energy as heat which is used to produce steam or drive turbines. Students, जो हमारे पास यूरेनियम 235 और प्लेटिनियम 239 है, ये एक लार्ज अमाउंट ऑफ हीट को इमिट करते हैं। तो इनकी हीट को हम लोग कहाँ पे यूज़ करते हैं? स्टीम प्रोड्यूस करने के लिए या फिर अपनी टरबाइंस को चलाने के लिए। नेक्स्ट आता है हमारे पास radiography and medical imaging. Students, radioactive isotopes के बारे में हमने पहले भी पढ़ चुके हैं। ये चीज़ के मेडिकल इमेजिंग टेक्निक्स के अंदर ये यूज़ होते हैं, जैसे कि एक्सरेज, पॉजिट्रॉन इमिशन टोमोग्राफी और फिर एस पी ई सी टी, ये चीज़ें हम लोग लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं। ये सब चीज़ें जो हैं ये radioactive decay की बदौलत ही पॉसिबल है। फिर आती है इनकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस। स्टूडेंट्स, इंडस्ट्रीज़ में हम लोग इनको कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं? Detecting leaks, studying fluid flow patterns and measuring thickness of materials वगैरह। कि हम लोग अपनी मशीन्स के अंदर कहीं पे अगर कोई लीक हो रहा है तो वो हमारे हम लोग अगर वहाँ पे रेडियो एक्टिव पार्टिकल की बम्बार्डमेंट करें तो हमें वो डिटेक्शन हो जाती है वहाँ की। इसी तरह हमारे फ्लूइड की फ़्लो करने के पैटर्न्स, पाइप्स में से कोई फ्लूइड फ़्लो कर रहा है, अब हमें नहीं पता कि वो कहाँ कहाँ ट्रैवल कर रहा है, तो वो हम रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए कर सकते हैं फाइंड आउट। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग रेडिएशन थेरेपी। कि हाई रेडिएशंस जो यहाँ से निकलती हैं उनको हम लोग थेरेपीज़ में यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल कोबाल्ट 60 या सीजियम 137 ये कैंसर ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती है। नेक्स्ट आता है स्टेरिलाइजेशन, मतलब कि जर्म्स को किल करने के लिए फूड एंड स्पाइसेस के अंदर मेडिकल इक्विपमेंट्स वगैरह को स्टेरिलाइज करने के लिए हम इनकी रेडिएशंस को यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारा लेक्चर ख़त्म हुआ। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें, और अगर आपको इसमें कोई भी और चीज़ चाहिए तो आप मुझसे लाजमी पूछ सकते हैं कमेंट करके। अगर आपको इनकी एग्जांपल ज़्यादा चाहिए या आपको क्वेश्चन ज़्यादा चाहिए Alpha Beta या gamma decay के अंदर, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाऊँगी। अल्लाह हाफिज़, बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।